नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल में। दोस्तों, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन और भारत में जितनी घटनाएं उस समय हुई थी उस सब के बारे में मैं वीडियोस की एक सीरीज लेकर आया हूं, जिसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। वहां से आप प्लेलिस्ट में जाकर सभी वीडियोस देख सकते हैं। इसी सीरीज में आज की वीडियो में हम बात करेंगे होमरुल लीग आंदोलन के बारे में। दोस्तों, प्रथम विश्व युद्ध के आरंभ होने पर भारतीय राष्ट्रवादी नेताओं ने सरकार के युद्ध प्रयास में सहयोग का निश्चय किया। इसके लिए एक वास्तविक राजनीतिक जन आंदोलन की आवश्यकता थी, लेकिन ऐसा कोई जन आंदोलन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेतृत्व में संभव नहीं था, क्योंकि यह नरमपंथियों के नेतृत्व में एक निष्क्रिय और जड़ संगठन बन चुकी थी। इसलिए 1915 और 1916 में दो होमरुल लीग की स्थापना हुई। भारतीय होमरुल लीग का गठन आयरलैंड के home rule league के नमूने पर किया गया, जो तत्कालीन परिस्थितियों में तेजी से उभरती हुई प्रतिक्रियात्मक राजनीति के नए स्वरूप का प्रतिनिधित्व करता था। Annie Besant और बाल गंगाधर तिलक इस नए स्वरूप के नेतृत्व करता थे। होम रूल आंदोलन के दौरान तिलक ने अपना प्रसिद्ध नारा होम रूल यानी कि स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, ये दिया था। 1917 का वर्ष होम रूल के इतिहास में एक मोड़ बिंदु था। जून में Annie Besant तथा उसके सहयोगियों को गिरफ्तार कर लेने के पश्चात आंदोलन अपने चरम पर था। सितंबर 1917 में भारतीय सचिव मॉन्टेग्यू की घोषणा, जिसमें होम रूल का समर्थन किया गया था, वहां पर इस आंदोलन में एक और निर्णायक मोड़ ला दिया गया था। लीग ने अपने उद्देश्यों की सफलता के लिए एक कोष बनाया तथा धन एकत्रित किया, सामाजिक कार्यों का आयोजन किया तथा स्थानीय प्रशासन में कार्यों की भागीदारी भी की गई थी। तो दोस्तों, ये था आज की वीडियो। आज की वीडियो में हमने होमरुल लीग के बारे में जाना। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं एक दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।